Hello friends, welcome to study news. आज है 28 जून। एग्ज़ाम रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं हम उन्हें यहाँ सॉल्व करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट. पहला क्वेश्चन है, डिफेंस कॉन्क्लेव 2020 कहाँ आयोजित किया गया? ऑप्शंस हैं उत्तर प्रदेश, न्यू दिल्ली, गुजरात और महाराष्ट्र। अभी हाल ही में केंद्रीय रक्षा राज्य मंत्री श्रीपद नाइक ने 25 जून 2020 को दो दिवसीय डिफेंस कॉन्क्लेव 2020 गुजरात का उद्घाटन किया था। ये भारतीय उद्योग गुजरात और भारतीय रक्षा निर्माता संगठन द्वारा आयोजित किया गया था। तो इसका उत्तर ऑप्शन सी गुजरात सही होगा। 2019 में डिफेंस कॉन्क्लेव न्यू दिल्ली में आयोजित किया गया था। अगला क्वेश्चन है, स्विस बैंक के द्वारा जारी किए गए वार्षिक बैंकिंग आंकड़ों में भारत किस स्थान पर है? ऑप्शंस हैं बावनवें, अड़तीसवें, सतहत्तरवें, नब्बेवें। भारत 2019 तक स्विस बैंकों में अपने नागरिक और उद्यमों द्वारा लगाए गए धन के मामलों में तीन पायदान नीचे सतहत्तरवें स्थान पर आ गया है। ब्रिटेन शीर्ष स्थान पर है। पिछले वर्ष भारत चौहत्तरवें स्थान पर था। तो इसका उत्तर ऑप्शन सी सतहत्तरवें स्थान पर सही है। तीसरा क्वेश्चन है, 2023 फीफा महिला विश्व कप की मेज़बानी कौन सा देश करेगा? ऑप्शंस हैं Germany, France, Brazil, Paraguay, Argentina, Chile और ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड। कोविड नाइन्टीन के बढ़ते केसों के वजह से ब्राज़ील में होने वाले 2023 फीफा वर्ल्ड कप अब ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में आयोजित किए जाएँगे। ये नौवां संस्करण है। इससे पहले फीफा महिला वर्ल्ड कप 2019 फ्रांस में आयोजित किया गया था, जिसे यूएसए ने जीता था। ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में इसका आयोजन पहली बार हो रहा है। इसमें 32 टीमें शामिल होंगी। तो इसका उत्तर ऑप्शन डी ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड सही है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय अंतरिक्ष एजेंसी इसरो किस देश के साथ मिलकर polar moon exploration mission launch करेगा? ऑप्शंस हैं जापान, अमेरिका, ब्रिटेन और रूस। जापान की अंतरिक्ष एजेंसी जाक्सा के साथ मिलकर इसरो संयुक्त रूप से polar moon exploration mission launch करेगा, जो 2023 तक ये मिशन जापान से लॉन्च होगा। इस मिशन के तहत चंद्रमा के प्रकाशित भाग में रोवर और लैंडर को उतारा जाएगा। तो इसका उत्तर ऑप्शन ए जापान सही है। जापान की अंतरिक्ष एजेंसी जाक्सा, जिसका full form Japan aerospace exploration agency है, ये इसरो के साथ मिलकर polar moon exploration mission launch करेगी। अगला क्वेश्चन है, चीन और पाकिस्तान के मध्य समझौते से चर्चा में रहा कोहला हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट किस नदी पर निर्मित हो रहा है? ऑप्शंस हैं चिनाब नदी, सिंधु नदी, झेलम नदी, सतलज नदी। चीन और पाकिस्तान के मध्य समझौते से चर्चा में रहा कोहला हाइड्रो प्रोजेक्ट झेलम नदी पर बनाया जा रहा है। ये पीओके में झेलम नदी पर बनाया जा रहा है, जो चाइना के सीपीसी प्रोजेक्ट का हिस्सा है। तो इसका उत्तर ऑप्शन सी झेलम नदी सही है। अगला प्रश्न है, कौन सा देश अपनी मुद्रा तोमान में परिवर्तित करेगा? ऑप्शंस हैं ईरान, इराक, लीबिया और नाइजीरिया। अभी हाल ही में ईरान संसद द्वारा एक विधेयक पारित किया गया है, जिसके अनुसार ईरानी मुद्रा रियाल को बदलकर तोमान किया जाएगा, जिसमें एक तोमान की कीमत दस हज़ार रियाल के बराबर होगी। तो इसका उत्तर ऑप्शन ए ईरान सही है। ईरान की कैपिटल तेहरान है और इस समय ईरान के प्रेसिडेंट हसन रूहानी हैं। सातवां क्वेश्चन है, बेट अवार्ड 2020 में मानवतावादी ह्यूमैनिटेरियन पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? ऑप्शंस हैं Beyonce, Nipsey Hussle, Edward Tim Bickmore. हाल ही में बेट अवार्ड 2020 में मानवतावादी पुरस्कार से बायंसे को सम्मानित किया गया है। बायंसे एक American singer, song writer, dancer और एक्ट्रेस हैं। आठवां क्वेश्चन है, आईएमएफ ने वित्त वर्ष 2021 में भारत की जीडीपी कितनी अनुमानित की है? ऑप्शंस हैं चार प्रतिशत, चार दशमलव पाँच प्रतिशत, तीन दशमलव नौ प्रतिशत और पाँच दशमलव चार प्रतिशत। आईएमएफ यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड 2021 के अनुसार भारत की जीडीपी चार दशमलव पाँच प्रतिशत रहने की उम्मीद है। तो इसमें इसका उत्तर ऑप्शन बी चार दशमलव पाँच प्रतिशत सही है। आईएमएफ की स्थापना 27 दिसंबर 1945 को हुई थी। इसका हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी में है। इसमें एक सौ नवासी सदस्य राष्ट्र हैं। इसकी एमडी क्रिस्टलिना जॉर्जीवा हैं इस वक्त और इस समय मुख्य आर्थिक सलाहकार गीता गोपीनाथ हैं। 2022 में जीडीपी 6.1 रहने की उम्मीद है आईएमएफ द्वारा। अभी हाल ही में एशियन डेवलपमेंट बैंक ने 2021 के लिए भारत की जीडीपी 4.1 प्रतिशत रहने की उम्मीद जताई थी। अगला क्वेश्चन है, किसने इंग्लिश प्रीमियर लीग 2019-20 का खिताब जीता है? ऑप्शंस हैं वेटफोर्ड, लिवरपूल, बर्नले और बार्सिलोना। अभी हाल ही में लिवरपूल ने इंग्लिश प्रीमियर लीग 2019-20 का खिताब जीता है। लिवरपूल एक इंग्लैंड फुटबॉल क्लब है जिसने 30 साल में अपना पहला इंग्लिश खिताब जीता है।
आखिरी क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक ने युवा पे नामक digital wallet mobile app launch करने की घोषणा की है? ऑप्शंस हैं BOB, HDFC bank, SBI और यस बैंक। तो अभी हाल ही में यस बैंक ने युवा पे नामक digital wallet mobile app launch करने की घोषणा की है। तो इसमें इसका उत्तर ऑप्शन डी यस बैंक सही है। तो ये थे आज के महत्वपूर्ण प्रश्न। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.